नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूँ, बाल झड़ने को रोकने के विषय में और नए बाल उगाने के विषय में। इस 100% कारगर उपाय से मात्र 10 दिन में बाल झड़ना बंद हो जाएंगे और 30 दिनों में नए बाल आना शुरू हो जाएंगे। इसे जानने के लिए कृपया हमारी वीडियो को देखते रहिए। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे YouTube channel crazy India को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपकी हेल्थ से संबंधित सभी जानकारियाँ हम लेकर आते हैं, जिससे कि आप घर पर औषधि बनाकर ही उनका इलाज कर सकते हैं और स्वस्थ जीवन जी सकते हैं, क्योंकि स्वास्थ्य ही जीवन है। ऊपर इस वीडियो में जो आई बटन दिया हुआ है, आप उस पर क्लिक करके भी इससे रिलेटेड और वीडियो को देख सकते हैं। अब मैं बात करूंगा इस सौ परसेंट कारगर उपाय से मात्र 10 दिन में बाल झड़ना बंद और 30 दिनों में नए बाल आना शुरू। आजकल लोग बालों की समस्या से काफ़ी परेशान हैं, जैसे कि बाल झड़ना या बाल रहना ही ना, गंजे हो जाना आदि। तो उन सब के लिए एक बहुत ही आसान सा कारगर उपाय है, आप इसको ज़रूर अपनाएं। इसके लिए सामग्री कनेर के 60 से 70 ग्राम पत्ते चाहिए और एक लीटर सरसों का तेल। सरसों का ना हो तो नारियल का तेल या जैतून का तेल भी आप ले सकते हैं। औषधि को बनाने की विधि, कनेर के 60 से 70 ग्राम पत्ते लाल या पीली दोनों में से कोई भी या दोनों ही एक साथ ले सकते हैं। लें, उन्हें पहले अच्छे से सूखे कपड़े से साफ कर लें ताकि उन पे जो मिट्टी है वो निकल जाए। अब एक लीटर सरसों का तेल लें या नारियल का तेल लें या जैतून का तेल लें और उसमें पत्ते काट के डाल दें। अब तेल को गर्म करने के लिए रख दें। जब सारे पत्ते जल कर काले पड़ जाएं तो उन्हें निकाल कर फेंक दें और तेल को ठंडा करके छान लें और किसी कांच के बर्तन में या कांच की बोतल में भर के रख लें।
औषधि को प्रयोग करने का तरीका, हर रोज़ जहाँ जहाँ पर भी बाल नहीं हैं वहाँ वहाँ थोड़ा सा तेल ले के बस दो मिनट की मालिश करनी है और बस फिर भूल जाएं। अगले दिन तक ये आप रात को सोते हुए भी लगा सकते हैं और दिन में काम पे जाने से पहले भी। परिणाम, बस एक महीने में आपको असर दिखना शुरू हो जाएगा। सिर्फ 10 दिन के अंदर बाल झड़ने बंद हो जाएंगे या बहुत ही कम, और नए बाल भी एक महीने तक आने शुरू हो जाएंगे। कृपया ध्यान ध्यान दें, पीले पत्ते वही लें जो पेड़ पर पककर पीले हुए हों, पीले हो जाएं। पीले होने के बाद वो थोड़ा सा लाल भी हो जाते हैं, वो भी ले सकते हैं। इस प्रयोग को करने में एक चेतावनी, कनेर के पौधे में जो रस होता है वो बहुत जहरीला होता है, तो ये सिर्फ बाहरी प्रयोग के लिए है। कोई व्यक्ति भी गलती से इसे न खाए। इस पौधे का पत्ता या रस नहीं खाना है बिल्कुल, ये चेतावनी बिल्कुल ध्यान से, क्योंकि ये जो प्रयोग है कनेर के पौधे का जो रस होता है वो बहुत ही जहरीला होता है, इसलिए ये बाहरी प्रयोग के लिए है, खाने के लिए बिल्कुल नहीं है। इसको भूल कर भी सेवन नहीं करना है। तो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो, बालों का झड़ना, 10 दिन में बालों का झड़ना बंद और 30 दिन में नए बाल आना शुरू, इस 100% कारगर उपाय से। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपकी हेल्थ से संबंधित सभी जानकारियां हम लेकर आते हैं, जिससे कि आप घर पर औषधि बनाकर ही उनका इलाज कर सकते हैं और स्वस्थ जीवन जी सकते हैं, क्योंकि स्वास्थ्य ही जीवन है। धन्यवाद दोस्तों।